Hello friends, welcome in YouTube channel. आज के सेशन में हम लाए हैं एक खास तरह का एक्सरसाइज जो कि triceps के लिए ये एक्सरसाइज है। और अभी जो आप पोस्चर देख रहे हो ये डायमंड पुशअप है। डायमंड पुशअप ट्राइसेप के लिए बहुत ही बेस्ट एक्सरसाइज है। हम बात करेंगे कि ट्राइसेप क्यों ज़रूरी है। एक्चुअली फ्रेंड, जो हमारा आर्म्स का मसल्स होता है, बाइसेप, फोर आर्म्स और ट्राइसेप, उसमें सबसे ज़्यादा भागीदारी होती है ट्राइसेप की। ट्राइसेप मसल्स यदि डेवलप नहीं रहेगा तो आपका आर्म्स जो है बहुत ही वीक और बहुत ही ख़राब दिखाई देगा, मतलब अट्रैक्टिव आपका बॉडी जो है, आर्म्स जो है वो नहीं दिखाएगा। इसलिए ट्राइसेप मसल्स को बिल्ड करना बहुत ही ज़रूरी है। आज की वीडियो में triceps के लिए मैं कुछ खास एक्सरसाइज बताऊंगा जिसको आप यूज करके डेली वर्कआउट में आप इस्तेमाल करके आप ट्राइसेप को काफ़ी अट्रैक्टिव बना सकते हो। तो सबसे पहले तो हम स्टार्ट करेंगे डायमंड पुशअप से। डायमंड पुशअप करने के लिए आप क्वेश्चन अभी देख लिए हैं। अब सेकंड है, आपको लेट जाना है और लेटने के बाद सिंगल हैंड से डंबल को प्रेस करना है, अपनी कोहनी को थोड़ा सा फोल्ड कर लेना है और अप डाउन अप डाउन इस तरह कर कर इस एक्सरसाइज को परफॉर्म करना है। ये देखिए आपका triceps का जो मसल्स है उस पर ये काफ़ी टारगेट करेगा और काफ़ी अच्छा ट्राइसेप निकल कर आएगा, क्योंकि ट्राइसेप जो है हमारे हाथ की सबसे बड़ी मसल होती है, इसलिए इसको ट्रेन करना और इसको स्ट्रॉन्ग बनाना बहुत ही ज़रूरी है। Because tricep यदि हम नहीं बनाएंगे तो हमारा जो हैंड है वो उसका मसल्स काफ़ी कुछ उसमें कमी आएगी। अब उसके बाद सेकंड जो एक्सरसाइज है, हम दो दोनों डंबल्स को ले लेंगे और दोनों डंबल्स को लेने के बाद हम कुछ इस तरह से triceps के लिए परफॉर्म करेंगे। कोहनी को हल्का मोड़ेंगे। ये कोहनी मोड़ के ही आपके triceps का जो मसल है उसको टारगेट किया जाता है। जैसे देख सकते हो आप यहाँ पर ट्राइसेप के मसल्स को टारगेट किया गया है। तो इस तरह से आप एक्सरसाइज को परफॉर्म कीजिए, है ना। और आपको यदि अच्छा बाइसेप चाहिए तो भी उसके लिए triceps को टारगेट करना, ट्राइसेप पर वर्क करना बहुत ही ज़रूरी है। triceps बिल्ड करने के लिए बहुत सारी एक्सरसाइज है, जिसमें कि बेंच बेंच प्रेस एक्सरसाइज जो है उसको भी आप कर सकते हो। इसके अलावा जैसे अभी बेंच डिप्स है, बेंच डिप्स भी कर सकते हो, जो कि मैं आगे अब वीडियो में इसी में इसी वीडियो में आगे मैं ये करके दिखाया हूँ। उसके बाद आप डायमंड पुशअप जो कि स्टार्टिंग में किए हो, अभी ये सिंगल हैंड रेज आपने किया है। तो इन एक्सरसाइजेस को कर कर आप triceps के मसल्स को काफ़ी अच्छे से ग्रोथ कर सकते हैं। अब देखिए, अब नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है, दोनों डंबल्स को साथ में थोड़ा सा ज्वाइंट करके और उसके बाद मैं इसको करूँगा।
इसको किसी बेंच पर लेटकर भी आप कर सकते हैं और इसको बारबेल की मदद से भी किया जा सकता है। मैं यहाँ पर सिर्फ डंबल के ज़रिए मैं इस ट्राइसेप एक्सरसाइज के आज पूरे सेशन को परफॉर्म करूँगा, सिर्फ डंबल के मदद से। आप इसके लिए रॉड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। रॉड में प्लेट्स लगाकर अपने हिसाब से जो भी वेट है उसको वेट को यूज कर कर आप इस एक्सरसाइज या इससे पहले मैंने जो एक्सरसाइजेस की हैं उन सारी एक्सरसाइजेस को आप बारबेल की मदद से आप कर सकते हैं। और इस तरह से थोड़ा सा डिप्स मार सकते हैं। फ़िलहाल मैंने बेंच अभी नहीं लिया है इसमें और मैं सिर्फ इसी तरह डिप्स मार रहा हूँ। ये triceps के लिए ये भी जो एक्सरसाइज है बहुत ही अच्छा एक्सरसाइज है। बेंच डिप्स जो हुआ और इसके अलावा डायमंड पुशअप हुआ। डायमंड पुशअप को तो बोलना ही नहीं है, कभी भी triceps के लिए आप डायमंड पुशअप को ज़रूर यूज कीजिए। ट्राइसेप वर्कआउट से पहले भी डायमंड पुशअप लगाइए और ट्राइसेप वर्कआउट के बाद भी लगाइए। ये सेकंड जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है ये भी काफ़ी अच्छा है। किक करना है डंबल को पीछे से, आप चाहें तो इसके लिए रॉड भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने डंबल यूज किया है, आप डबल डंबल को किक कर सकते हैं। इसके बाद मैं सिंगल डंबल को भी किक करके मैं बताऊंगा कि triceps के लिए आप कैसे इस वर्कआउट को परफॉर्म कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आप कितना अच्छा triceps जो मसल है वो निकल कर आ रहा है। यहाँ पर मैं सिंगल हैंड से भी मैं करके इसको मैं दिखाऊंगा ट्राइसेप के लिए। तो चलिए हम देखते हैं थोड़ा सा ट्राइसेप। हाँ देखिए तो ट्राइसेप पंप किया है। आ, कमेंट करके बताइएगा क्या ट्राइसेप पंप किया है या नहीं है। और आप भी इस वर्कआउट को कीजिए और वर्कआउट करने के बाद आफ्टर थर्टी डेज़ आप ज़रूर बताइएगा ट्राइसेप में असर पड़ा है कि नहीं पड़ा है। ये देखिए सिंगल हैंड के द्वारा मैं किक करूँगा और यहाँ देखिए ट्राइसेप के मसल्स पर कितना लोड पड़ रहा है। जितना आप लोड दीजिएगा मसल्स पर उतना ज़्यादा वो मसल्स टूटेगा। और उसके बाद आपको जैसे पता है कि मसल्स जब टूटते हैं और उसके बाद जब हम आफ्टर वर्कआउट हम प्रोटीन्स वगैरह लेते हैं तो उस वो मसल्स काफ़ी डेवलप करता है। तो सिर्फ एक्सरसाइज ही नहीं करना है, डाइट भी अच्छे से लेना है। मैं आने वाले कुछ दिनों में मैं कुछ ऐसे भी वीडियो बनाऊंगा जिसमें कि आपको प्री वर्कआउट और आफ्टर वर्कआउट आपको कौन-कौन से डाइट्स को फॉलो करने हैं ताकि आपका मसल्स बिल्ड कर सके। इसके अलावा आपको कितने घंटे पर डे सोना चाहिए, ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखकर एक्सरसाइज करना चाहिए। सिर्फ एक्सरसाइज करने से ही बॉडी नहीं बनता है, डाइट सही होना चाहिए, इसके अलावा आपका सही से स्लीपिंग होना चाहिए। तो ये देख सकते हो ट्राइसेप को अच्छे से ट्रेन किया गया है। अब यहाँ पर मैं नेक्स्ट एक्सरसाइज करूँगा और जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है ये एक्चुअली बारबेल से काफ़ी अच्छे से हो सकता है, क्योंकि मैं डंबल से भी कोशिश कर रहा हूँ करने की, देखते हैं परफॉर्म होता है या नहीं। तो ये दोनों डंबल को जोड़ने की कोशिश किया लेकिन ये नहीं जुड़ पा रहा है। फ़िलहाल हम बारबेल की तरह ही इसको यूज करेंगे। यहाँ पर आप एक रॉड लेकर काफ़ी अच्छे से इसको परफॉर्म कर सकते हैं। जितना आप ऊपर हैंड को उठाइएगा और होल्ड कीजिएगा, इसमें होल्ड भी करना है ताकि उस मसल्स पे जो ट्राइसेप का मसल्स है उस पर लोड पड़े और वो काफ़ी अच्छा उभर कर आएगा आपका ट्राइसेप और काफ़ी अच्छा उस पर प्रेशर पड़ेगा। जितना ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा उतना ही ज़्यादा आपका मसल्स दिखेगा। यहाँ देख सकते हैं आप ट्राइसेप कितना सुंदर निकल कर आ रहा है। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा बेंच डिप्स की तरह मारेंगे। हम डंबल ले लिए हैं, डंबल के ऊपर ही हैंड्स को बेंच डिप्स की तरह यूज कर रहे हैं। तो ये भी एक ट्राइसेप के लिए काफ़ी अच्छा, इसमें देख सकते हो आप ट्राइसेप पे कितना लोड पड़ रहा है। तो जिस मसल्स का एक्सरसाइज करना है, वर्कआउट करना है, उस मसल्स पर जब तक प्रेशर नहीं पड़ेगा वो एक्सरसाइज समझ लीजिए कि गलत ढंग से वर्कआउट में आप कर रहे हैं। यदि उस जो भी आपका मसल्स है उस पर जब टारगेट और प्रेशर, जो आप जिस मसल्स को टारगेट करना चाहते हो उस पर जब तक प्रेशर नहीं पड़ रहा है, जैसे देखिए यहाँ मैंने अभी जो एक्सरसाइज किया इसमें आपका शोल्डर पर भी पड़ा, इसलिए मैंने
इसलिए मैंने इस एक्सरसाइज को होल्ड कर दिया। तो दोस्तों ये था triceps को बिल्ड करने के लिए कुछ वर्कआउट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई तरह की वर्कआउट के साथ। धन्यवाद।